हेलो इग्नू स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। तो आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है कैसे हम असाइनमेंट और एग्ज़ाम के मार्क्स को एक साथ कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे हमारा ग्रेड कार्ड तैयार होता है। काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि सर असाइनमेंट के कितने मार्क्स इंक्लूड होते हैं, ये नॉट कंप्लीट का क्या मतलब होता है, कंप्लीट मतलब क्या होता है, और हमारे असाइनमेंट के कितने मार्क्स जुड़ते हैं और हमारा जो थ्योरी होता है, एग्ज़ाम होता है, उसके कितने मार्क्स जुड़ते हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आपके सारे सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। ऐसी वीडियो मुझे नहीं लगता कि शायद कोई इतने इन्फॉर्मेशन तरीके से देता होगा, तो आप सभी लोग पूरा एंड तक वीडियो को ज़रूर देखना। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं चैनल के बारे में। तो हमारा चैनल थोड़ा सा नया है तो प्लीज़ आप सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि ऐसे ही वीडियो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। ठीक है, चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, ये जो मैंने आपके सामने खोला है ये एक ग्रेड कार्ड है। यह ग्रेड कार्ड इग्नू के ऑफिशियल वेबसाइट से हमने डाउनलोड किया है। तो हमारे एक विद्यार्थी हैं जिनका ये ग्रेड कार्ड है। इसमें सबसे पहले देखिए लिखा हुआ है A E D one assignment में लिखा हुआ है 85 मार्क्स, और जो ये लैब होता है इनका कोई लैब का सब्जेक्ट नहीं है, और थ्योरी में इनका 42 मार्क्स आया हुआ है और यह कंप्लीट शो कर रहा है। ठीक है, तो अब आप लोग ये बोलेंगे कि असाइनमेंट में 85 मार्क्स है और थ्योरी में 42 मार्क्स है, तो इसका कितना कैलकुलेट हुआ है टोटल असाइनमेंट का और एग्ज़ाम का मार्क्स। तो इसी के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैलकुलेट कैसे किया जाता है थ्योरी को और असाइनमेंट को। तो ये मैंने एक डायग्राम बनाया है, इसको मैं काफ़ी अच्छे से अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है subject A B C D E. ये एग्जांपल के लिए मैंने लिया है A B C D E, पांच विषय हैं, जिसमें से असाइनमेंट में मान लीजिए आपका साठ मार्क्स आता है, ठीक है, और बी में पैंसठ, सी में सत्तर, डी में छिहत्तर और ई में इकहत्तर। और थ्योरी में आपके मार्क्स आते हैं सौ में से चौंसठ, बी में छप्पन, सी में उनसठ, डी में फोर्टी फाइव और ई में फिफ्टी टू यानी बावन। ठीक है, तो इसका जो मार्क्स मैं बता देता हूँ, थर्टी परसेंट जो होता है असाइनमेंट का कैलकुलेट होता है। तो जैसे कि आपका असाइनमेंट में सिक्सटी मार्क्स आपका आया हुआ है, तो इसमें से जो भी थर्टी परसेंट मार्क्स होगा वो आपका कैलकुलेट होके आ, ये देखिए टोटल लिखा हुआ है सिक्सटी टू।
सिक्सटी टू पॉइंट एट। और इसमें जो सेवेंटी परसेंट मार्क्स होता है वो आपका थ्योरी से आता है, ठीक है। तो यहाँ काफ़ी लोगों के मन में एक सवाल चल रहा होगा कि सर हम तो असाइनमेंट में ही नाइन्टी फाइव ले आते हैं, हमारा थर्टी, थर्टी परसेंट तो वैसे ही जुड़ जाएगा, तो क्या हम पास हो पाएंगे? तो इसका आंसर है नहीं, आप पास नहीं हो सकते। आपका जो थ्योरी है, थ्योरी में आपके मार्क्स लाना अनिवार्य होता है, ठीक है। थ्योरी में अगर आप जैसे मान लीजिए आपका एग्ज़ाम फिफ्टीन मार्क्स का होता है तो इसमें आपको अट्ठारह मार्क्स लाना अनिवार्य होता है। अगर आप अट्ठारह मार्क्स नहीं लाते हैं, आपका एग्ज़ाम जो असाइनमेंट है उसमें अगर आपके नाइन्टी मार्क्स भी होते हैं तो भी आपका स्टेटस not complete he show होगा, ठीक है। ये देखिए, ये छात्र हैं, इनका बी पी वाई नाइन में साठ मार्क्स है, ये पास हो सकते थे और ये पास है असाइनमेंट में, लेकिन इनका थ्योरी में सिर्फ और सिर्फ बारह मार्क्स आया है, जिस कारण इनका not complete show हो रहा है। तो हो सकता है कि आप ये बड़े आसानी से समझ गए होंगे, ठीक है। तो आपको थर्टी परसेंट मार्क्स असाइनमेंट से जुड़ता है और सेवेंटी परसेंट मार्क्स आपके थ्योरी से जुड़ता है। और आपका थर्टी परसेंट मार्क्स तब जुड़ता है असाइनमेंट का जब आपका थ्योरी में अगर आप पास होते हैं। अगर आप थ्योरी में फेल होते हैं तो आपका मार्क्स कैलकुलेट नहीं होता है, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन मैं आपको एक और बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये जो है ई है, ई में हमारे असाइनमेंट में इकहत्तर मार्क्स आए हैं और थ्योरी में फिफ्टी टू मार्क्स आए हैं, ठीक है। इसका थर्टी परसेंट कैलकुलेट करने के बाद आप देखेंगे ट्वेंटी वन पॉइंट थ्री आएगा, ठीक है, असाइनमेंट का। और सेवेंटी परसेंट थ्योरी का कैलकुलेट करने के बाद थर्टी सिक्स पॉइंट फोर आएगा, तो इसका टोटल परसेंटेज बनेगा संतावन पॉइंट सेवन, फिफ्टी सेवन पॉइंट सेवन, ठीक है। तो ऐसे हमारा ग्रेड कार्ड तैयार होता है। होप करता हूँ कि इस वीडियो से काफ़ी हद तक आपको ये समझ आया होगा कि कैसे असाइनमेंट के मार्क्स कैलकुलेट किया जाता है, कैसे थ्योरी के मार्क्स को कैलकुलेट किया जाता है और हमारा ग्रेड कार्ड कैसा तैयार होता है। और ये जो नॉट कंप्लीट आप देख रहे हैं, नॉट कंप्लीट का मतलब होता है कि इस विषय में आप पास नहीं हो। एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अगर आपका यहाँ थ्योरी में अगर आप पास हैं, साठ मार्क्स है आपके, और थ्योरी में अगर आप फेल हैं तो आपको असाइनमेंट दोबारा बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम देना होता है, ठीक है। जो भी नेक्स्ट सेशन होगा उसमें आप एग्ज़ाम दे सकते हैं और उस एग्ज़ाम को दे के आप पास हो सकते हैं। तो यहाँ नॉट कंप्लीट की जगह आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप कैलकुलेट कर सकते हैं अपने किसी भी विषय का थर्टी परसेंट मार्क्स थ्योरी का और थर्टी परसेंट मार्क्स असाइनमेंट का और सेवेंटी परसेंट मार्क्स आपका थ्योरी का। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद आपका जो भी निष्कर्ष निकलेगा वही आपका फाइनल रिजल्ट होगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि इग्नू से रिलेटेड आने वाली सभी इन्फॉर्मेशन मैं आपको आपके चैनल इसी चैनल पे प्रोवाइड करता रहूँगा। इसके साथ साथ मैं आपको असाइनमेंट वगैरह भी प्रोवाइड कराता हूँ। अगर आपको पेड असाइनमेंट की ज़रूरत होती है, जैसे कि सॉल्व या हैंड रिटन या स्कैन पीडीएफ की, तो आप हमारे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर है eight double four seven four one zero one eight three.
मैं ये डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगा, तो आप सभी लोग वहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।